रोहतांग पास को पाईपास करने के लिए मनाली लेह हाईवे पर टनल के निर्मान का स्वपन मानेनिय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के नेतरत में भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट को उचितम प्राथमिक्ता देने से साकार हो पाया है टनल का निर्मान दिवंगत प्रधान मंत्री एवं भारत रत्न श्री अटल बिहारी बाजपाई की तितर कमलोंगारा दो हजार दो में अपरोच रोड के शिलानास के साथ आरम हुआ था टनल के कारे में 587 मीटर लंबे सेरी नाले के रूप में एक कठिन समस्या सामने आई इसमें 8000 लीटर प्रती मिनट के वहाओ से पानी ने टनल के कारे में बाध हडा ली ये समस्या अपने आप में विश्व की एक अनूठी चिनोती साबित हुई जिसको नवीन तम टेकनलोजी और आधोनिक उपकरनों से दूर किया गया समय पर कारे पूरा करने के लिए 3000 श्रमिक तथा बियारों के 650 कर्वियों ने एक जुठ होकर तीन शिफ्टों में कारे किया हिमाचल प्रदेश के लद्दाख और जम्मु कश्मीर से जोडने वाली मनाली को ले से जोडने वाली रोहतांग टनल अब अटल टनल के नाम से जानी जाएगा 9 किलोमीटर लंबी 10.5 मीटर चौड़ी पाइलेन टनल में नवीनतम सेफ्टी एवं सेकुरिटी उपकरन लगाए गए है कनल में हर 250 मीटर पर CCTV कैमरा, 150 मीटर पर टेलिफोन, 60 मीटर पर फायर हाइडरेंट हर किलोमीटर पर एएर कॉलिटी मॉनिटरिंग सिस्टम, पब्लिक एड्रेस सिस्टम, आटोमेटड लाइटिंग, वेंटिलेशन और फायर फाइटिंग सुविधायन उपलब्द है ये सभी उपकरण सेंट्रल कंट्रोल भूम से सकाड़ा द्वारा संचालित किये जाते हैं कनल के नीचे विशेश रूप से किसी भी आपात स्थिती में जात्यों को सही सलामत निकाले के लिए एग्रेस्ट तनल का गावधान किया गया है स्थानिय लोगों के लिए जहां ये गई जीवन रेखा आम जनता की यात्रा आसान करेगी वहीं सशस्त्र वनों को भी इससे दूर दराज सीमावर्ती शित्रों में पहुशना सहच होगा माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी के विजन के अनुरूप ये टनल सामरिक मस्दोती एवं हिमाचल प्रदेश और लद्दाख के लोगों के सरवांगीर विकास के लिए एक महतपून कदम सावित होगा इससे लोगों के चेहरों पर प्रसनता की मुस्कान सहच ही देखी जा सकती है अटल तनल रोहतां को माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी द्वारा राष्ट को समर्पित किया जा रहा